बातूनी कछुए की कहानी। एक बार की बात है कि एक तालाब में एक कछुआ और दो हंसों का जोड़ा रहा करता था। हंस और कछुए में बहुत ही गहरी दोस्ती थी। कछुआ बहुत ही बातूनी था, वह हंसों से बहुत बातें करता और शाम होते ही अपने घर चला जाता। एक बार की बात है, जहाँ तालाब था वहाँ बारिश के मौसम में बारिश नहीं हुई, तालाब सूखने लगा। कछुए को चिंता होने लगी कि गर्मी के मौसम आते आते तालाब पूरी तरह से सूख जाएगा। इस पर कछुआ हंसों के पास गया और कहा कि तुम आसपास के क्षेत्र में जाओ और ऐसा तालाब का पता लगाओ कि जहाँ पानी हो, जहाँ हम जाके रह सके। हंसों ने पास के एक गांव में एक पानी से भरा तालाब खोज लिया। ये बात उन्होंने कछुए को जाकर बता दी। इसके बाद कछुए ने हंसों से कहा कि तुम मुझे भी वहां ले चलो। हंसों ने कहा कि ठीक है, हम एक लकड़ी लाते हैं, हम तुम्हें उस पर बिठा देंगे और तुम्हें ले चलेंगे। बस एक शर्त यह है कि तुम पूरे रास्ते अपना मुंह बंद रखोगे, यदि तुम मुंह खोलोगे तो तुम गिर जाओगे। कछुए ने वादा किया, ठीक है। इसके बाद दोनों हंसों ने लकड़ी एक एक कोने से अपनी चोंच में दबा ली और लकड़ी को बीच में से कछुए ने अपने मुंह में पकड़ ली। जब दोनों हंस कछुए को लेकर आसमान में उड़ रहे थे तो तभी रास्ते में एक गांव आया। गांव में खेल रहे सभी बच्चे यह देख चिल्लाने लगे कि कछुआ आसमान में उड़ रहा है। यह देख कछुआ नीचे देखने लगा। कछुए को यह सब देख रहा नहीं गया। कछुए ने हंसों से बात करने के लिए जैसे ही मुंह खोला, लकड़ी टूट गई और कछुआ हंसों से छूटकर गांव में गिर गया। ज्यादा ऊंचाई से गिरने के कारण कछुए को बहुत चोट लगी और थोड़ी देर बाद कछुआ तड़प कर मर गया। कहानी की सीख। कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि बुद्धिमान व्यक्ति शांत और चुप रहते हैं और मूर्ख व्यक्ति चंचल और अपने पर काबू नहीं रख पाते।